बाप रे ग्यारा लाख रुपे का इंटरस्ट हाँ जी बिल्कुल सही पड़ा थमने लापने यहाँ पर देखिए हमारे पास एक यह नोटिस आया है 16 दिसंबर 2019 को और उसमें इंटरस्ट कितना लगा है 11 लाख रुपे का इंटरस्ट लग गया सर यह 11 लाख रुपे का इंटरस्ट इतना हैवी इंटरस्ट क्या हमें देना पड़ेगा बिल्कुल देना पड़ सकता है जी अगर आपने सही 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 इस नोटिस का रिपलाए नहीं किया सर ऐसा क्या होगे इस नोटिस के अंदर इतना इंटरस्ट क्यों लगा दिया मैंने का चलो पड़ते हैं हम हमने जब इसे पड़ा नोटिस को इन्होंने क्या बोला नोन पेमेंट ऑफ इंटरस्ट फोर डिले पेमेंट ऑफ जी एस टी की असैसी तुमने जी एस टी डिले पे करा है तो उसके लिए आप हमें इंटरस्ट देतो फोर दा पीरियड ओफ अगस्ट सत्रा टू अगस्ट उन्नेस दो साल का इंटरस्ट इन्होंने तुमसे मांग लिया आपने जाने अन जाने में कभी 20 तारिक्यों जो रिटन फाइल करनी थी वो 21 तारिक को फाइल कर दी कभी 22 तारिक को फाइल कर दी और आपने लेट फीस त पूरा हमें खटा करके दे दे और वो इंटरस्ट निकला है ग्यारा लाक रुपे कैसे निकला है इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा मैं आपको जरूर बता दूँगा चैनल आपने सब्सक्राइब करी दिया होगा फिर भी अगर चैनल सब्सक्राइब ना किया है तो ए it is seen that you have filed GSTR 3B for the period August 17 to August 17 is beyond their respective due date कि आप अपनी जो 3B है वो due date के बाद फाइल कर रहे हैं also liability for the month were offset at the later date और अगर आपने GSTR 3B late file करी है तो भाई liability भी आपने लेट ही पे करी होगी sir मैंने तो cash ledger से पहले ही पे कर दी itc तो पहले से ही आगया मेरे ledger में liability तो मेरी बनती ही नहीं थी मैंने कहा भाई ऐसा नहीं होता section 50 जो हमारा पुराना वाला section है वो यह कहता है कि आपको interest देना पड़ेगा as a result you are liable to payment interest of delay payment of GST under section 50 उन्होंने इसी section का reference लेकर कि बोला कि section 50 subsection 1 में आप हमें interest की payment कर दो red with the notification ये notification में तो rate बताए गया है the total interest for the period अगस 17 से लेकर अब तक का कितना है 10 लाख निन्यान में हजार 11 लाख रुपे का interest है भाई इसमें तो client परेशान हो जाएगा और देखो इन्होंने interest की calculation कैसे करी है क्योंकि लिखते calculation seat as and close अब हम इनकी interest की calculation को देख लेते हैं अब इस interest की calculation में इन्होंने August 17 से लेकर August 19 तक के month दे दिये और वहाँ पर इन्होंने कहा कि ये है आपकी taxable value और इस taxable value पर इतना tax बनता है और इतना tax आपने इतने दिल लेट करा तो उस पर ये interest आपको payable बनता है जब मैंने इस notice को देखा तो मुझे लगा कि भाई ये interest तो थोड़ा सा justify नहीं है सर justify क्यों नहीं है मैंने का इन्होंने जो interest लगाया है ये taxable value पर लगा दिया जबकि इन्हें मेरा ITC जो था वो भी तो कम करना चाहिए था मुझे net liability पर लगाना चाहिए था लेकिन सर नेट liability पर क्यों लगाई क्योंकि जो original section 50 है वो तो ये नहीं कहता section 50 तो simply ये कहता है कि आपको interest पे करना है और जो आप amendment की बात करते हो जो amendment finance act 2019 से आई है वो तो भी applicable है ही नहीं क्योंकि अभी एक जन्वरी दो जन्वरी को notification आई थी finance act 2019 के सारे sections को notify कर दिया था लेकिन जो interest वाली amendment थी उसे notify नहीं किया तो इसका मतलब interest तो gross liability पर ही लगेगा तो department ने तो कुछ भी गलत नहीं किया आप इसे गलत कैसे कह रहे हो मैंने कहा बिलकुल आप ठीक कह रहे हो department ने गलत नहीं किया क्योंकि इन्होंने जो ये notice दिया है इन्होंने तेलंगाना high court जिसने decision दिया था कि gross liability पर ही interest लगे उसके हिसाफ से दिया है लेकिन मैं government से पूछना चाहता हूँ मैं department से ये पूछना चाहता हूँ कि अगर ये provision गलत नहीं था ये provision सुरू से ही गलत नहीं था तो आपने finance act 2019 में इस provision को change करा क्यों इसका मतलब अगर आप finance act 2019 से इस provision को change कर रहे हो इसका मतलब provision में गलती थी और अगर गलती थी तो जो पुराने वाले assessi हैं वो suffer क्यों करें अगर मैं इस वाली judgment को आगे supreme court तक लेकर जाओंगा तो supreme court मेरे favor में decision देगा आप मेरी बात को समझ रहे हैं मेरा case fighting क्या है कि अगर ये provision सही था तो रखते सही बना कर अगर आपको लग रहा था ये गलत है तभी तो आपने finance act 2019 में change करा और अगर आपको ये change करना था तो ये rest of active date से करते जिससे कि जो पिछले लोग हैं उन्हें नुकसानाओ अब कोई व्यक्ती जिसे loss हो चुका है उसका क्या होगा वई तुमने आगे वालों के लिए ये provision बना दिया ये बड़ी hardship है पहला तो मेरा अगर reply दूँगा तो मैं ये opinion इसमें draft करूँगा इसके अलावा मैं दूसरी बात करता हूँ क्योंकि आपको पता है कि अगर high court ने decision दिया है वो उसी state में मानने है तो जिस state का ये notice है मैं उस state के basis पर देखूँगा और मैं इस case को fight करूँगा और आपने ये भी देखा है past में कि दो high court के decision किसी एक matter पर defense भी हो सकते है इसके अलावा जब आप ये मुझे notice भेज रहे हो तो मुझे एक चीज बताओ जब आप मुझे notice भेज रहे हो तो notice आप कौन से section में भेज रहे हो क्या आपने section 50 लिखा notice में section 50 के अंदर क्योंकि notice अगर आप serve करोगे उसका एक base section बनाओगे कि भई मैं इस section को use करके notice भेज रहे हो section 50 तो interest लगाने की बात करता है लेकिन section 50 notice issue करने की बात नहीं करता तो पहले इसका एक base section बताओ कि आप किस base section में मुझे notice भेज रहे हो क्योंकि जितने भी penalties के section है जितने भी बाकी section है वहाँ पर ये बात लिखी गई है कि अगर आपने अपना tax और interest तो tax तो मैंने पे करी दिया ना तो सिर्फ interest के लिए आप मेरे को एक base section बना कहीं तो notice भेजोगे तो यहाँ पर वो base section भी मिस है और आपको पताए एक हमारा था दिन नंबर, document identification नंबर आपने इसमें वो भी नहीं डाला ठीक है ना, तो अगर यह सारी चीज़ा आपने नहीं डाली तो यह notice एक तरीके से, weak notice है अब इसमें हमें सबक क्या लेना है हम तो इसका reply दे देंगे या आप भी इसका reply दे सकते हो लेकिन हमें सबक यह लेना है कि जिन जिन क्लाइंटों की returns के लिए हम सिरिफ यह सोचते है कि भाई 20 रुपे ही तो late fees लगेगी 50 रुपे ही तो late fees लगेगी तो अपने उस client को समझा दो कि भाई 20 रुपे 50 रुपे late fees नहीं लगेगी साथ में तुमें interest भी देना पड़ सकता है क्योंकि कई लोग professionals हम लोग क्या करते हैं अपने clients को यह नहीं समझाते तो वो कहता है कि लोजी 50 रुपे डाल जे तुमारे account पे late fees पे कर देना भाई interest भी तो लगेगा और interest लगेगा gross liability पे पुराने लोग के हिसाफ से नया लोग भी apply नहीं हुआ कि भाई आ तो interest जमा करा दे नहीं तो तुझे भी ऐसा notice आ सकता है आशागर तो वीडियो अच्छी लगी होगी आपको कैसी लगी वीडियो आपको यह मुझे comment box में लिख कर बताएं मुझे बताएं comment box में कि यह notice सही है या नहीं है इसमें क्या correction होनी चाहिए आपका क्या view point है और किस नए topics पर आपको वीडियो चाहिए वीडियो अच्छी लगी है तो इसे जादे से जादा लोगों तक share कीजिएगा like भी दबाईएगा अगर आपको GST में कोई भी समस्या है तो आप हमारी paid membership जोइन कर सकते हैं इसके अलावा सर पेर membership के अभी पैसे नहीं है तो कैसे आपसे query ले सकते हैं मैंने कहा आप अपनी query को हमारी website fintechsolution.in पर पूछ सकते हैं वहाँ पर query corner है वहाँ पर आप अपनी query पूछ सकते हैं detail में reply चाहते हैं तो आप हमारी paid membership जोइन कर सकते हैं खुद भाखुद GST expert बनना चाहते हैं तो आप हमारी pen drive classes ले सकते हैं जिसमें हमने लगबग 90-90 गंटे का course पूरा detail में पढ़ाया है और उसके अंदर आपको अगले 6 महीने तक अगले 12 महीने तक updates मिलती रहेंगी free of course उसकी हम कोई cost आप से नहीं लेते हैं pen drive देखते हैं में कोई आपको दिक्कत आती है आप अपनी query हमें whatsapp कर सकते हैं और mail भी कर सकते हैं और 9 और 9C की date याद है न 31 जन्वरी है delay मत करना 9 और 9C से related अगर कोई भी issue है तो आप हमारी special pen drive ले सकते हैं